लॉ बोलते हैं बार बार कि ये Unit Law यूज किया, इतना बराबर इसके और उतना बराबर इसके, तो then this is the answer. तो ये कैसे वो जादू करते हैं, आज हम वो जादू करना सीखें। Is the king of mathematics, इसके कॉन्सेप्ट में अब आपको स्टार्ट करने जा रहा हूं। आपने देखा होगा कि कभी-कभी टाइम स्पीड डिस्टेंस में Unit Law लग जाता है थ्री फोर, तो मेरे पास तीन नंबर हैं ए बी सी, इनका Ratio है two is to three is to four. अब आपसे बोल रहा है कि hello everyone, it's Bharat Gupta, आपका दोस्त और आपका होस्ट, और आज मैं आपको कराने जा रहा हूं एक ऐसी चीज जो आप देखते होंगे कि टीचर्स करते हैं क्लास में क्वेश्चन कराते वक्त, कि वो एक Unit Law बोलते हैं बार बार कि ये Unit Law यूज किया, इतना बराबर इसके और उतना बराबर इसके, तो then this is the answer. तो ये कैसे वो जादू करते हैं, आज हम वो जादू करना सीखेंगे। आज की क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रही है, तो इस चैनल पे बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपको नीचे एक बेल आइकन दिखेगा, उसको प्रेस कर देना, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आए। तो ये Unit Law एक्चुअली होता क्या है, ये Unit Law कैसे वर्क करता है, कहां कहां ये वर्क करता है, किस किस जगह पर लगता है, कब कब ये लगता है, ये सारी चीजें मैं इस वीडियो में, पूरी वीडियो में बताऊंगा। साथ ही साथ कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ हम कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं Unit Law. आपने एक चीज और नोटिस की होगी कि कुछ बच्चे दस एग्जाम देते हैं, नौ में सेलेक्ट हो जाते हैं, और कुछ बच्चे दस एग्जाम देते हैं, एक में भी सेलेक्ट नहीं होते हैं। तो उनके पास ऐसा क्या एक्स्ट्रा होता है कि वो हर एग्जाम में सेलेक्ट होते हैं? उनके पास कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स होती हैं, उनके पास वो जज्बा होता है उन क्वेश्चन को करने का, लगातार चीजों को करने का, हार ना मानने का। अगर आप एक बार आपसे कोई क्वेश्चन नहीं हुआ, आपका मूड खराब हो गया, चलो छोड़ो यार आप पढ़ाई नहीं करते हैं, कुछ कुछ देर बाद पढ़ेंगे, ये, ये आदत सुधारनी पड़ेगी। अगर कोई क्वेश्चन नहीं हो रहा है तो उसको सॉल्व करने के लिए आपको या तो कुछ ट्रिक्स की कमी है या आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता, तो पहले पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर करो। हमारी जो ये वीडियो जो सीरीज चल रही है, इसमें मैं आपको वन बाय वन सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा और इस तरह से आप भी वो क्वेश्चन बहुत जल्दी कर ले जाओगे जो आप पहले नहीं कर पा रहे थे। तो याद रखना, हर क्वेश्चन का कहीं ना कहीं कुछ लॉजिक होता है, कुछ ट्रिक होती है, ठीक है, वो ट्रिक आपको आनी चाहिए, राइट। अगर आप ये क्लासेस लगातार देखोगे तो शायद आपको ये वीडियोस बहुत हेल्प करें। वीडियो को शुरू से अंत तक देखना, क्योंकि शुरुआत में मैं आपको कुछ बेसिक क्वेश्चन कराऊंगा, एंड तक पहुंचते पहुंचते मैं आपको कुछ एडवांस क्वेश्चन भी कराऊंगा। तो चलो फिर से स्टार्ट कर दे। आपको बताया कि unit law is the king of mathematics, इसके कॉन्सेप्ट में अब आपको स्टार्ट करने जा रहा हूं। आपने देखा होगा कि कभी-कभी टाइम स्पीड डिस्टेंस में Unit Law लग जाता है, कभी आपके अर्थमेटिक छोड़ो, आपके अलजेब्रा, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, हर जगह Unit Law लग जाता है। अब ये Unit Law एक्चुअली है क्या, तो जरा समझते हैं बात को।
मान लो कि तीन बंदे हैं ए, बी और सी, ठीक है। ए के पास ए बी सी को मैंने कुछ अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट किया, मानो कि हमने ए बी सी को two is to four is to seven के Ratio में कोई अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट किया हमने, और इस टू फोर सेवन के अंदर, इस टू फोर सेवन के अंदर हमने जब अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट किया, वो टोटल अमाउंट था मान लो कि सिक्सटी एट, सिक्सटी एट नहीं, सिक्सटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो मेरे पास ए बी सी को मैंने सिक्सटी फाइव हंड्रेड डिवाइड करना है और वो अमाउंट डिवाइड किया टू फोर सेवन। तो यहां पर दो चीजें ध्यान रखना, एक होती है एक्चुअल वैल्यू। तो एक्चुअल वैल्यू हमारे पास क्या है, एक्चुअल वैल्यू हमारे पास है सिक्सटी फाइव हंड्रेड, है ना, और मैंने इस अमाउंट को डिवाइड किया टू फोर सेवन में। तो अभी तक तो आप करते आए थे कि एक्स मेथड लेकर कि भाई मान लेते थे कि इसको टू एक्स मिल रहा है, इसको फोर एक्स, इसको सेवन एक्स, इनको जोड़ दो, ठीक है, इस इज इक्वल टू सिक्सटी फाइव हंड्रेड। क्योंकि भाई अगर हमने Ratio लिखा है ना, अगर टू फोर सेवन Ratio है तो कहीं ना कहीं Ratio में कुछ मल्टीप्लीकेशन वैल्यू रही होगी जो आपने Ratio निकालते वक्त काट दिया होगा। तो टू फोर सेवन में मान लो कि वो टू एक्स रहा होता, फोर मानो कि फोर एक्स रहा होता, सेवन मान लो कि सेवन एक्स रहा होता, तो टू एक्स, फोर एक्स और सेवन एक्स जब ये वैल्यू रही होगी, इनका सम ही तो सिक्सटी फाइव हंड्रेड होगा। तो अब आप क्या करोगे, two x plus four x plus seven को बराबर कर दोगे सिक्सटी फाइव हंड्रेड के, यहां से आपका एक्स आएगा और एक्स से आप कोई भी वैल्यू निकाल लोगे। बोल देगा बताओ कि बी का अमाउंट कितना है या सी का अमाउंट, किसी का भी पूछ सकता है। तो आप इसको अभी तक एक्स मेथड से करते आए थे, याद रखना एक्स मेथड भी इंपॉर्टेंट है, कई क्वेश्चन उससे भी होते हैं, लेकिन हाँ Ratio में जो Unit Law मेथड से चीजें बहुत आसान हो जाएंगी। तो अब Unit Law मेथड एक्चुअली है क्या, तो देखो मैं यहां पे क्या करूंगा कि ये जो टू फोर सेवन है, यहां पर टोटल वैल्यू सिक्सटी फाइव हंड्रेड है, ये टोटल वैल्यू दे रखी है, एक्चुअल वैल्यू दे रखी है टू फोर सेवन। आप इनको ऐड करो विदाउट एक्स, टू प्लस फोर सिक्स सेवन थर्टीन। अब मैं लिखूंगा Ratio में और एक्चुअल में। Ratio में आपको दे रखा है टोटल का सम थर्टीन और ये हो गई यूनिट। एक्चुअली एक्स जो हम मानते हैं वही यूनिट वर्ड होता है, जो हम एक्स मानते हैं वही यूनिट वर्ड होता है। एक्चुअल में कितना है, एक्चुअल में ये है सिक्सटी फाइव हंड्रेड। अब एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, एक यूनिट की हो गई सिक्सटी फाइव हंड्रेड डिवाइडेड बाई थर्टीन, तो फाइव हंड्रेड। एक्चुअली ये जो टॉपिक है ये यूनिटरी मेथड है, यूनिटरी मेथड को जल्दी करने का तरीका है। पता है ये जो यूनिटरी मेथड होते हैं, जितने भी मेथड थे, इस फॉर्मूले थे, आज से जब हम बीस साल पुरानी बात कर रहे हैं, जब सारा पेपर सब्जेक्टिव हुआ करता था, जब आपको लिखना पड़ता था, जब ऑब्जेक्टिव नहीं हुआ करता था, ठीक है। CAT का पेपर पहले ऑब्जेक्टिव नहीं था, सब्जेक्टिव था, SSC भी सब्जेक्टिव हुआ करता था, उस वक्त आपको सब कुछ करना पड़ता था। लेकिन जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ा, ऑब्जेक्टिव चीजें आ गई, तो वो तब हमें कुछ ना कुछ शॉर्टकट पे काम करना पड़ा। आपको पता है कि अब 20 साल पहले शॉर्टकट नहीं थे, ये शॉर्टकट धीरे धीरे डेवलप हुए। जैसे जैसे पेपर आता गया, देखा कि टाइम कम पड़ रहा है, इतने क्वेश्चन नहीं हो पा रहे, तो चीजें हमें डेवलप करनी पड़ती है और ये धीरे धीरे हर स्टूडेंट डेवलप कर सकता है। तो आपको भी मेहनत करनी है, इस मेथड को कमांड करना है। अब एक यूनिट आ गया आपका कितना, 500। नाउ आप कुछ भी निकाल सकते हो। अगर आपसे बोलता है बताओ what is the amount given to B, तो बी का 4 यूनिट है, इट इज 2000। अच्छा, अभी अगर मैं ऐसा बोलता कि मैंने एक और एग्जाम्पल देख लो, ए बी और सी और डी, चार लोगों में चार लोगों की हाइट का Ratio है three is to five is to two is to eight. मान लो कि तीन लोगों की हाइट का ratio, this is another example of unit law. मतलब आपको क्या चीज दे रखी है उस पर डिपेंड करता है। आपको बोला है कि ए बी सी डी चार लोग हैं, उनकी हाइट का जो Ratio है वो 3 5 2 8 है, राइट। अब क्वेश्चन ये बोल सकता है कि difference of height of B and D is 6 inches, ठीक है। यहां पर टोटल दिया था तो आपने टोटल जोड़ लिया, बराबर कर दिया। लेकिन अगर मुझसे बोल दे कि इनकी हाइट का Ratio 3 5 2 8 है और आपको बोला है कि difference of height of B and D 6 inches, तो यहां पर आप क्या करोगे, देखो एक्चुअल में आपका 6 इंच डिफरेंस है, केवल बी और डी देखोगे आप तो Ratio में बी और डी का डिफरेंस कितना है, 3, तो हम लिखेंगे 3 यूनिट। Ratio में जो चीज होती है, जैसे यहां पर सम था तो मैंने सबको ऐड कर दिया, सबका सम Ratio में बराबर एक्चुअल सम, तो ये यूनिट हो गया। इधर बी और डी का डिफरेंस दिया तो मैं केवल बी और डी का डिफरेंस लूंगा, 5 और 8 का डिफरेंस 3 यूनिट बराबर कितना है, 6 इंचेस। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, इट इज 2 इंचेस। एक यूनिट की वैल्यू हो गई 2 इंचेस। तो मुझसे बोला क्या, अच्छा आपसे बोला बताओ what is the height of, what is the height of C, तो सी की हाइट है 2 यूनिट, मतलब 4 इंच। अच्छा बहुत छोटी हाइट आ गई, बट कौन सा समझ में आया तुम लोगों को, बहुत छोटी हाइट आ गई भाई, 4 इंची का बंदा। फिट में मान लो इनकी बी एंड डी की हाइट का डिफरेंस 6 इंच, इंच की जगह 6 फीट है। कॉन्सेप्ट समझना है कि डिफरेंस में क्या दे रखा है, दिस इज इंपॉर्टेंट कि आपको डिफरेंस में क्या दे रखा है। अब ये बात ध्यान रखना कि ये जो चीज है ना जो मैंने आपको बताई है Unit Law, मैं इस पे आपको आज क्लास में बहुत सारे एग्जाम्पल कराऊंगा, राइट, बार बार हम करेंगे। और याद रखना जब भी आप कोई क्वेश्चन करते हो तो वीडियो को पॉज कर लिया करो, जैसे आपको कोई क्वेश्चन दिखता है फिर उसको खुद से किया करो, तभी आप उस कॉन्सेप्ट पे कमांड कर पाओगे। याद रखना मैथ्स में हम कभी नहीं बोलते कि मेरे इतने बच्चे सेलेक्ट हुए, ठीक है, <clears throat> क्योंकि सिलेक्शन और रिजेक्शन केवल स्टूडेंट पे डिपेंड करता है। ये बहुत बहुत हार्श रियलिटी है। कोचिंग वाले फोटो छाप देते हैं पचास बच्चों की, मैं कहता हूं आपने दस हजार बच्चे पढ़ाए, केवल पचास सेलेक्ट कराए, Ratio तो बहुत डाउन है। क्योंकि अभी भी आज तक भी हम अगर हजार बच्चों को पढ़ा रहा हूं, मेरी क्लास ये वीडियो मान लो दस लाख बच्चे देखेंगे, तो उन दस लाख में शायद कोई हजार बच्चे या दस हजार बच्चे कमांड करेंगे उस चीज पर, है ना। इसका मतलब ये होता है कि जो सिलेक्शन होता है ना वो स्टूडेंट के ऊपर डिपेंड करता है। मैं आपको बहुत अच्छा पढ़ा दूंगा, बहुत कुछ सिखा दूंगा, लेकिन जब तक आप उस पर प्रैक्टिस नहीं करोगे, तो प्रैक्टिस इज मस्ट। अब मैं आगे आपको कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन कराऊंगा इस, इस कॉन्सेप्ट पर, तो उन, उनके थ्रू आपको इस मेथड को कमांड करना है, राइट। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस। तो चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे हम लोग। आप लोग वीडियो को यहाँ पॉज करो, देखते हैं कितना समझे और फिर उसको खुद से सॉल्व करना है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि if rupees one twenty six point five are distributed to ABC in the ratio two is to five is to four, then how much part of B is more than part of A? मतलब B कितना ज्यादा है A से, ये पूछा हुआ है। देखो बहुत मजेदार सा क्वेश्चन है कि one twenty six point five zero, this is what, this is total amount. आपको टोटल अमाउंट के बारे में बताया हुआ है और A, B और C का जो Ratio दे रखा है वो कितना है, two is to five is to four, right. अब ये क्या है, टोटल है, इसका टोटल कर लो फाइव टू सेवन फोर इलेवन, तो मैं क्या लिखूंगा, Ratio में जो होगा वो आपका यूनिट हो जाएगा एक्चुअल। तो Ratio में आपका कितना है, Ratio में बोल सकते हैं इलेवन यूनिट बराबर एक्चुअल में कितना है वन ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव रुपीज में, ठीक है। ये तरीका होता है। यहां पर आपको टोटल अमाउंट दे रखा है। अभी मैं बहुत सारी चीजें कराऊंगा तो आपको डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन पता चलेंगी, ठीक है। तो इलेवन यूनिट, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, इसको डिवाइड करो one twenty six point five upon eleven, this is eleven one जा इलेवन और बचा वन, इलेवन वन जा इलेवन और बचा फाइव फिफ्टी फाइव, इलेवन पॉइंट फाइव, मतलब एक यूनिट की वैल्यू इलेवन पॉइंट फाइव रुपीज हो गई। ये तो हमारा एक यूनिट आ गया। अब इस यूनिट के बाद जो रिक्वायर्ड है उसके हिसाब से हम अपने क्वेश्चन को मैनिपुलेट कर सकते हैं। Then how much part of B is more than part of A, तो बी का पार्ट ए से कितना मोर है, बी कितना है फाइव, ए कितना है टू, तो कितना मोर है बताओ जरा, तीन यूनिट मोर है, तो हम लिखेंगे तीन यूनिट बराबर थ्री इंटू इलेवन पॉइंट फाइव, तो हो जाएगा eleven point five five fifteen thirty four point five. तो हमारा आंसर क्या हो गया, थर्टी फोर पॉइंट फाइव। आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि कितने लोगों ने इसको पहली बार में सही किया था। आई नीड कि ये जो सेशंस हैं इसमें आपको और प्रैक्टिस क्वेश्चन रिक्वायर्ड है। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है तो वो भी कमेंट सेक्शन में डाल दो, we will solve this question in the further videos, हम इनको आगे सॉल्व करते रहेंगे, ठीक है। क्वेश्चन देखो जरा, three numbers are in the ratio two three four, तो मेरे पास तीन नंबर हैं ए बी सी, इनका Ratio है two is to three is to four.
अब आपसे बोल रहा है कि if the sum of their square is 1856, तो यहां पर बोला हुआ है sum of square it is 1856। तो पता मैं क्या करूंगा, मैं देखो दो का स्क्वायर करूंगा, Ratio में ले लेता हूं मैं और एक्चुअल में लेता हूं मैं। तो दो का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का square sixteen, this is this is twenty nine, twenty nine unit. ये स्क्वायर है, याद रखना ये स्क्वायर आ रहा है, ये यूनिट का एक्चुअली स्क्वायर आ रहा है, दिस इज 1856। तो एक यूनिट का स्क्वायर 1856 बाई 29। ध्यान समझना, अगर ये 30 होता तो 3 30 60 टाइम जाता और आखिरी में 6 आ रहा है, तो अगर मैं 29 में क्या मल्टीप्लाई करूं आफ्टर 60, देखो 61 करूंगा, 1 9 या 9 आएगा, 2 करने पर 18 आएगा, 9 2 या 18। तो मैं कुछ ऐसा ढूंढ रहा हूं कि इसके आखिरी में 60 के ऊपर होगा, ये तो कंफर्म है, 60 के ऊपर होगा। 3 लो 27, 4 लो 9 6 या 54, yes this will be 4, तो ये हो जाएगा 64। तो दिस इज 1 यूनिट स्क्वायर, ये एक यूनिट का स्क्वायर है, दिस इज 64। तो एक यूनिट कितनी हो गई, यही गलती कर देते बच्चे, ये हो गई 8, एक यूनिट हो गई हमारी 8। हमको पूछा क्या है, देन द नंबर्स आर, तो बस हो गया आसान सा क्वेश्चन। नंबर मेरे ए बी सी थे जिनका Ratio था two is to three is to four. अच्छा 2 एक यूनिट 8 है तो 2 यूनिट 16, this is 24 and this is 32, this is our this is our number 16 24 32, B is the answer. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि जब आप वीडियो पॉज करके क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, तो जैसे आपको क्वेश्चन दिखता है ना, वीडियो पॉज कर लो और उसके बाद सॉल्व करो उसको। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Okay, this is also a very good question. The total number of people in three classes of a school is 333. The number of pupils in class 1 and class 2 are in the ratio 3 to 5 and those in class those in class 2 and 3 are in the ratio 7 is to 11. Find the number of people in the class that had the highest number of pupils. याद रखना, अब इस क्वेश्चन में पहले आपको Combining Ratio लगाना पड़ेगा, जो मैं आपको पिछली क्लास में बता चुका हूं। तो पहले Combining Ratio करो और फिर Unit Law लगाना है। मतलब अब आपको ना जो जो मैं पढ़ाता जाऊंगा उसका कनेक्शन कहीं ना कहीं आपको मिलता जाएगा। तो class 1, class 2 and class 3, इन क्लासेस में जो Ratio दे रखा है, पहले दो क्लासेस में Ratio है थ्री इज टू फाइव का और सेकंड एंड थर्ड का Ratio है सेवन इज टू इलेवन का, ठीक है। अच्छा, अब ये और ये fill in the blank method याद करो, ये 5 इधर आएगा, ये 7 इधर आएगा, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव और इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव। तो ये मेरे पास हो गया number of student in the class. आप लोग याद रखना, ये मेरा वो लिंक है, ये वो क्लास का लिंक है Combining Ratio, और इसका मैंने लिंक आपको ऊपर दे दिया। तो यहां पे क्लिक करोगे सीधे आप Combining Ratio क्लास में चले जाओगे। इस जगह पर क्लिक करोगे तो आप सीधे Combining ratio में चले जाओगे तो वहां से आप इस कॉन्सेप्ट को देख सकते हो। मैंने क्या किया है, this is known as fill in the blank method, F I B बोलते हैं इसको, पड़ोसी मेथड ही बोलते हैं, लेकिन पड़ोसी मेथड कई कई जगह फेल हो जाते हैं, तो एफ आई बी ज्यादा आसान है, फिल इन द ब्लैंक ज्यादा आसान है। चलो एक बात हो गई मेरी, Combining Ratio Concept हो गया। अब हम क्या करेंगे, मेरे पास 21, 35, 55 था। अब ये जो यहां दे रखा है ये कितने बच्चों की बात हो रही है, ये ट्रिपल थ्री बच्चों की बात हो रही है, ये सारा मिला के ट्रिपल थ्री है। तो मैं Unit Law लेता हूं, इनको ऐड करो, 5 5 10 1 5 3 8 2 10 11, 1 1 1 यूनिट Ratio में इज इक्वल टोटल 3 3 3। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, 3। एक यूनिट की वैल्यू मेरी 3 हो गई। क्या बोल रहा है, find the number of people in the class that had the highest number. Highest number इसमें है, तो अगर एक यूनिट 3 आ गया तो 5 unit, it is sorry 55 unit. तो 55, क्योंकि मुझे 55 यूनिट चाहिए था, तो 55 यूनिट बराबर 55 इंटू 3, तो 165 इज द आंसर। यस, बहुत जरूरी है कि ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, अगर आप ये सही करोगे तो आगे आपको बहुत हेल्प हो जाएगी, बहुत जगह ये चीजें काम आ जाएंगी। चलो moving to the next question. Okay, question है rupees 33,630 are divided among ABC in such a manner that the ratio of amount of A to that of B is 3:7 and the ratio of amount to B to that of C is 6:5. The amount of money received by B. ये भी क्वेश्चन पहले Combining Ratio है, फिर हम इसमें यूज करेंगे आपका आज का concept Unit Law. ठीक है, जरा इसको आप वीडियो को पॉज कर दो और खुद से ट्राई करके देखो, फिर मैं इसका सॉल्यूशन कराऊंगा और फिर खुद से करके देखना कि मैंने क्या किया तो आप कहां पर लैग कर रहे थे, कहां गलती कर रहे थे, और ये गलतियां सुधारनी है आपको। ठीक है, चलो मानता हूं कि आपने क्वेश्चन कर लिया होगा। तो देखो भाई, ए बी और सी तीन बंदे थे, इनको जो Ratio मिलता है, ए और बी का Ratio है थ्री इज टू सेवन और बी सी का Ratio है सिक्स इज टू फाइव। ठीक है, ये अब ये सेवन इधर आएगा, ये सिक्स इधर आ जाएगा, सिक्स सेवन मल्टीप्लाई करो, 18 42 35। This is what final ratio between ABC. अब हमारे पास एबीसी का फाइनल Ratio आ गया है ना, now we have final ratio of ABC. तो अब इनको जरा ऐड करो, Unit Law निकालना ना, 18 plus 42 60 plus 35, 18 plus 42 60 plus 35 95 unit बराबर कितना है, 33630, राइट। 95 यूनिट की वैल्यू कितनी है, 3363। सो अगर ऐसा कुछ है तो एक यूनिट कितना होगा, दिस विल बी 354। मैंने डायरेक्ट डिवाइड कर दिया, आप लोग चेक कर लेना। तो मुझे पूछा है 42 यूनिट, मुझे ये पूछा हुआ है 42 यूनिट, मतलब बी की वैल्यू पूछी हुई है। तो अमाउंट received by B, this is कितना है 42 यूनिट, और एक यूनिट की वैल्यू मेरी आ गई 354, तो 42 इंटू 354। अब देखो मल्टीप्लाई करने से अच्छा है कि थोड़ा दिमाग लगाओ, टू फोर जा एट, और एट केवल एक जगह आखिरी में दिया हुआ है, तो answer is A option, no need to check further. मुझे लगता है ये क्वेश्चन आपने कर लिया होगा। देखो यहां पर भी वही कॉन्सेप्ट हुआ, combining ratio प्लस हमें कुछ ऐसा करना पड़ा। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, next question. Okay, a man divides his property to so that his son share to his wife and wife share to his daughter are both as in the ratio three to one. तो देखो क्वेश्चन क्या रहा है, अच्छा हाँ याद रखो वीडियो को यहाँ पे पॉज कर लो आप लोग और फिर खुद से ट्राई करो, देखो कि आपका आंसर आता ही नहीं आता है। Okay, son to wife, wife to daughter, ये Ratio कितना कितना रखा है, सन से वाइफ का भी थ्री टू वन का Ratio और वाइफ से डॉटर का भी थ्री टू वन का Ratio है। इनको कंबाइन कर लेते हैं, ठीक है, combining ratio concept लगा दो, वन थ्री, तो nine is to three is to one. तो वाइफ डॉटर और सन, सन वाइफ डॉटर में जो Ratio मिला है वो कितना मिला है, वो nine is to three. See what we have, what we are given with, if daughter gets rupees ten thousand less than son, तो we have given with daughter and son का जो डिफरेंस अमाउंट है ना, सन डिफरेंस ऑफ अमाउंट, ये हमें गिवन है। तो अगर डिफरेंट डॉटर एंड सन के अमाउंट का डिफरेंस गिवन है तो मैं क्या करूंगा, नाउ देखो डॉटर को मिला है वन पार्ट, सन को मिला है नाइन पार्ट, तो Ratio में डिफरेंस कितना है एट यूनिट, और एक्चुअल में कितना दिया हुआ है टेन थाउजेंड। तो बस यही चीज आपको ढंग से ध्यान रखनी है, बार बार मैं करा रहा हूं। तो ये हो गया Ratio पार्ट और ये हो गया एक्चुअल में। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one unit will be one two five zero, एक यूनिट की वैल्यू होगी वन टू फाइव जीरो। इसका मतलब मेरे पास Ratio और एक्चुअल से मेरे पास डिफरेंस आ गया, एक यूनिट की वैल्यू आ गई। The value of whole property, whole property मतलब सब कुछ, तो इनको ऐड करो थर्टीन यूनिट, तो हमको पूछा है थर्टीन यूनिट की वैल्यू, थर्टीन इंटू वन टू फाइव जीरो, ये हमारा आंसर होगा। आखिरी में एक जीरो आएगा। तो देखो एक जीरो जहां जाए वही आंसर पॉसिबल है। देखो ये नहीं हो सकता, ये नहीं, दो जीरो तीन जीरो नहीं हो सकते, केवल एक जीरो होगा, तो आंसर इज ए ऑप्शन। तो ये कुछ चीजें होती है ना, हम पूरा क्वेश्चन नहीं करेंगे। और आपको क्या लगता है ये जो ट्रिक्स है ना, यही तो काम आती है उन बच्चों को जो सेलेक्ट होता है। आपको भी इन ट्रिक्स को फॉलो करना है, लगातार प्रैक्टिस करनी है, बार बार क्वेश्चंस में करना। और मैं गारंटी देता हूं जो क्वेश्चन आपको नहीं हो रहा है ना, जो क्वेश्चन आप नहीं कर पा रहे हो इन ट्रिक्स से, उन क्वेश्चंस को आप कमेंट सेक्शन में डाल दो, we will try to solve, कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चन का सोल्यूशन दे दें। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Ramesh decided to distribute some chocolate to his three daughter in the following way. Second daughter, तो ऐसा करते हैं, तीन डॉटर है ना, हाँ अच्छा हाँ, आप वही काम करो, वीडियो पॉज कर लो और खुद से ट्राई करो, फिर देखो कि मैंने क्या किया। तो second daughter, second daughter would get five by seven, okay, five by seven of first daughter, ये कंडीशन दे रखी है, and third daughter get three by five of what second daughter. मतलब ये कंफ्यूज करने के दिया है। तो मान लो कि फर्स्ट डॉटर आपकी ए है, सेकंड डॉटर बी है, थर्ड डॉटर सी है। तो यहां पे क्या कह रहा है, बी बराबर five by seven of A, ये क्या कह रहा है, सी बराबर three by five of B. तो यहां से क्या आ जाएगा, जो फर्स्ट कंडीशन है वही हो जाएगी, B upon A five by seven है ना, और सी अपॉन बी बराबर थ्री बाई फाइव। बस हो गया क्वेश्चन। अब आप एक चीज नोटिस करो, देखो बी यहां भी फाइव है, बी यहां भी फाइव है, तो with this I can write A B और सी एज ए सेवन है, देखो यहां पर ए सेवन दिख रहा है, बी फाइव है और सी थ्री है। क्योंकि यहां पर बी दोनों जगह पर सेम आ गया, बी यहां भी फाइव आ गया, बी यहां भी फाइव है, मैंने डायरेक्ट कर दिया। अगर ये सेम ना आता तो फिर आप क्या करते, क्या करते भाई, तब आप Combining Ratio लगाते अगर ये सेम ना आता। अब मेरे पास देखो क्या हो गया कि भाई ए को मिला सेवन पार्ट, बी को फाइव और थ्री, सी को three, and it is given that first daughter got sixty chocolate more than the third daughter. तो फर्स्ट और थर्ड का डिफरेंस दिया है, मतलब ए और सी का डिफरेंस। तो Ratio और actual difference of first and third क्या है भाई, फर्स्ट और थर्ड का difference four unit is equal sixty, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पंद्रह चॉकलेट। एक यूनिट होगी पंद्रह चॉकलेट के बराबर। तो जब हमारे पास एक यूनिट पंद्रह चॉकलेट होगी तो बोला है कि how many chocolate were distributed all together, तो total chocolate seven three ten plus five fifteen, तो total chocolate, total chocolate will be fifteen unit. और क्योंकि एक यूनिट फिफ्टीन के बराबर, तो this is fifteen into fifteen two two five chocolate. तो टोटल चॉकलेट जो डिस्ट्रीब्यूट की गई वो थी सी। तो आपने देखा कि मैंने आज आपको Unit Law पर रिलेटेड कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन, बहुत टफ तो नहीं कह सकते, नहीं, हाँ, RAILWAY SSC के लिए ये आपको बहुत हेल्पफुल होगी। अदर एग्जाम चाहे BANK हो गया, चाहे सीडीएस हो गया, मैथ्स फॉर एवरीवन, मतलब जो भी एग्जाम दे रहे हो जहां पर मैथ्स आता है ये कॉन्सेप्ट आपको आना ही आना है, राइट। तो ये जो क्वेश्चन मैंने कराए हैं पांच छह क्वेश्चन, इसके अलावा भी मैं आपको आगे क्वेश्चन कराऊंगा। पहले मैं सारे कॉन्सेप्ट कवर कर रहा हूं। इस वीडियो को यहां तक देखने में आपको समझ में आएगा कि मैथ्स में बहुत डिफिकल्ट चीजें नहीं होती हैं अगर आप एक प्रोसेस को फॉलो करते हो, लगातार डेडिकेटेड वर्क करते हो, दो से तीन घंटे डेली मैथ्स कर रहे हो, तो आपको कोई भी एग्जाम क्लियर करने में परेशानी नहीं होगी। बने रहना मेरे चैनल के साथ, लगातार हम आपको बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट करा रहे हैं with some concept clarity session as well as हम कुछ क्वेश्चंस के सेशन भी लेंगे, कुछ एडवांस क्वेश्चन के सेशन लेंगे। All the best.